स्यम योगी आदे तिनाद पचास साल के हो गए हैं वह जाब 20 साल के थे तो ना ही उन्होंने सांसर बननी के बारे में सोचा था ना ही स्यम उनके माता पिता चाहते थे कि वह B.S.C के बार M.S.C करे और फिर नौकरी हलांकि कॉलेज टाइम में उनके बहनोई की च्छा थी की उनका साला वाम पध्धी वने हलांकि इन सब की बातों से इतर वह गुरू अवैद नाथ से मिले और वह आज यूपी के मुख्य मंत्री है कॉलेज में एडिमीशन के बाद छातर राजनीती में हुए एंट्री दोबारा UP के CM बनने पर राजनीती में योगी आदितनात का कद्ध आज और भी बढ़ गया है हलांकि आजाय सिंग भिष्ट से लेकर योगी आदितनात और UP के CM बनने तक का उनका सफर आसान नहीं था उनका जन्व 5 जून 1972 में उत्राखन के पौड़ी गरवाल जन्पत के पंचूर गाउं में हुआ था उन्होंने आटवी तक की पढ़ाई पास के ठांगर के प्राइमरी स्कूल से की और नौवी की पढ़ाई के लिए चम कोट खाल के जन्ता इंटर कॉलेज का चुनाओ किया इसके बाद वे इंटर्मीडियर की पढ़ाई के लिए रिसी केश चले गए वहाँ भरत मंदिर इंटर कॉलेज से पढ़ाई पूरी की यहां से 1989 में उन्होंने कोट दोर के गवर्मेंट पीजी कॉलेज में बीसी में एड्मीसन लिया इसी के साथ वे कॉलेज से छात राजनीती में उतराए ए बी वी पी जोईन करनिक बाद लगा नर्दली चिनाओस सांतनु गुपतापनी किताब योगी गाता में लिखते हैं कि आजय विष्ट की वहिन कौशल्या के पती और उनके भाई कोट दोर के बामपंदी संग्ठन से जुड़े हुए थे उन्होंने आजय को बामपंदी संग्ठन स्टूडेंट फेडरेशन आफ इंडिया यानी SFI से जुड़ने का ओफर दिया था हालां की योगी ने इसे इंकार कर दिया कॉलेज की दिनों में वह ए बी वीपी से जुड़े आजय विष्ट ने पहले साथ संग्ठन से जुड़कर परचार किया फिर अगले साल चुनाओ लड़ना तै किया उन्होंने संग्ठन से ठिकट मांगा तो संग्ठन ने अगले साल देने की बात कही इस परवाय नर्दली ही चुनाओ लड़ गए और अरोड तिवारी को हरा दिया अजर विष्ट की मा सवित्री देवी चायती थी कि वह सरकारी नौकरी जोईन करें इसके लिए उन्होंने बेटे की पढ़ाई में कोई कमी नहीं छोड़ी यहां तक जब उन्होंने सन्यास ले लिया उसके बार भी माता पिता उन्हें वापस लाने के लिए हलान की उन्होंने इंकार कर दिया योगी आतितनात पहली बार 1999 में गोरक पुर से सांसत बने इसके बार 1999 में उन्होंने फिर से विजय पता का फैराई और 2002 में हिंदू योवाईनी नाम का संग ठन बनाया 2004 में तीसरी बार और 2009 में चौती बार उन्होंने गोरक पुरसीर पर जीत दर्ज की 2014 में पाचवी बार गोरक पुरसीर से सांसत बने 2017 में स्रियम बनने के बार उन्होंने बिधान परशत की पसदसता ले ली 2022 के चौनाओ में गोरक पुरसीर उन्होंने पहली बार बिधान सबाद चौनाओ लड़ा और जीत दर्ज की बीरो रिपोर्ट आई प्याइए